हेलो एवरीबॉडी दोस्तों, हरियाणा ग्रुप डी की वैकेंसी निकली, आपको पता ही होगा hssc ने निकाल रखी है, अठारह हज़ार के आसपास वैकेंसी है। तो एग्जाम हो चुका है, उसके बाद ही रिजल्ट का इंतजार हम सभी कर रहे हैं कि रिजल्ट कब आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अट्ठारह हज़ार में से दो हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी पदों पर केस हो रखा है और Stay भी हो रखा है। पूरी डिटेल आपको बताने वाला हूँ, आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और हमारे चैनल पर जिसका नाम है knowledge tv desi taau। कैसे हो आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज एक या दो वीडियो जॉब या जॉब से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल जरूर होती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। दोस्तों अब चलते हैं हम एक केस नंबर पर, आपको दिखा देता हूं। यहाँ पे थोड़ा नेट स्लो है इसलिए आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ठीक है, तो ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, हो सकता है आपका एक या दो मिनट में एक्स्ट्रा यहाँ पे यूज कर दूँ। तो यहाँ पे केस नंबर डाल देते हैं फटाफट से, तीस तीन सौ छिहत्तर, ठीक है, और साल 2018 सर्च कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं केस नंबर ये आ गया हमारा, इन्होंने केस कर रखा है और पेंडिंग यहाँ पे शो कर रहा है 10 janaury 2019 इसकी अगली सुनवाई है, ठीक है। इस केस को ओपन करते हैं तो एक बात तो यहाँ पे आपको पता चल गई होगी, जो अगली सुनवाई है वो 10 janaury को है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पहले सुनवाई हुई थी वो 30 नवंबर को हुई थी, अगली सुनवाई 18 दिसंबर को हुई थी। अब हमें कंफर्म करना है कि ये ग्रुप डी से ही जुड़ा हुआ है या नहीं। तो ऑर्डर को डाउनलोड करते हैं हम, 30 नंबर वाला कर लेते हैं, D six O C, D six O C, O है पता नहीं जीरो है, ये गलत था वो, या फिर एफ नाइन ई वन, ठीक है, डाउनलोड कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे फाइल हमारी डाउनलोड हो गई है, स्टार्टिंग डाउनलोड।
तो यहाँ पे हम ओपन कर लेते हैं इस फाइल को। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं छब्बीस आठ दो हज़ार अठारह को एडवर्टाइजमेंट आई थी, यहीं पे वो डेट इन्होंने दे रखी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो ब्लैक स्मिथ की पोस्ट थी और दूसरा एक एनिमल अटेंडेंट की पोस्ट थी, उसके बारे में उन दो भर्तियों पर स्टे लगा है, एक तो ब्लैक स्मिथ पे, एक एनिमल अटेंडेंट पे। यहाँ पे बताया गया है कि जो hssc ने भी एडवर्टाइजमेंट दी है उसमें जो फार्म है ब्लैक स्मिथ की पोस्ट है वो टेंथ बेस पे निकाली गई है। ठीक है, टेंथ बेस पे। लेकिन जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने इस भर्ती को ग्रुप सी के अंडर ले रखा है और उसकी जो क्वालिफिकेशन इन्होंने बता रखी है ट्रांसपोर्ट ने, टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपकी आईटीआई होनी चाहिए इस ट्रेड में, तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और ब्लैक स्मिथ में आपका आईटीआई होना जरूरी है, ठीक है, ग्रुप डी के अंडर में आए तो भी। ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने ये मेंशन नहीं कर रखी, इन्होंने जो पोस्ट है ये टेंथ बेस पे ही कर रखी है hssc ने। ठीक है, आगे यहाँ पे बताया गया है, ये बता गए हैं एक एनिमल अटेंडेंट का डिप्लोमा जो है उसके बारे में। ठीक है, यानी कि एनिमल अटेंडेंट में डिप्लोमा वाला जो है उनको प्रेफरेंस देनी चाहिए, इस बारे में इन्होंने केस कर रखा है। यहाँ पे आगे आप देख सकते हैं mister Kiran Pal Singh AAG Haryana accept notice on behalf on the official respondent and seeks time to address arguments. ठीक है, आगे यहाँ पे देख सकते हैं in the mean time selection to the post of blacksmith, blacksmith helper and animal attendant shall be stayed. ठीक है, तीस नवंबर को यह फैसला दिया गया था, यानी कि जब पहली सुनवाई आई थी तो ब्लैक स्मिथ की भर्ती पर स्टे है, ब्लैक स्मिथ हेल्पर की भर्ती पर स्टे है और एनिमल अटेंडेंट की जो भर्ती है ग्रुप डी के अंतर्गत, इन तीनों भर्तियों पे स्टे है। ठीक है, लेकिन जो आपका रिजल्ट है वो आ सकता है, केवल इन तीन भर्तियों का रिजल्ट रोक दिया जा सकता है, रोका जा सकता है और रोका जाएगा। ठीक है, तीस तारीख को पहली सुनवाई थी, फिर अट्ठारह के आसपास सुनवाई थी, अब इसकी जो सुनवाई है वो दस janaury को है। ठीक है, तो दोस्तों यही अपडेट आपके साथ शेयर करनी थी कि ग्रुप डी की कुछ वैकेंसियों पे सटे है, दो हजार या तीन हजार के आसपास जितने पद हैं उन भर्तियों पर सटे है। रिजल्ट आपका आ सकता है पंद्रह तारीख के आसपास। तो दोस्तों बस यही अपडेट आपके साथ शेयर करनी थी। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों आप हर अपडेट पाना चाहते हैं समय रहते ही तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।